नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो भगवान सूर्य से संबंधित है, यानी कि भगवान सूर्य को जल हमें कब और कैसे देना चाहिए, किन किन चीजों को मिलाकर हम कौन-कौन से ग्रहों को बैलेंस कर सकते हैं भगवान सूर्य को अर्घ देते समय, या फिर कौन से मंत्रों का जप करना चाहिए। पाठ की हम बात करें तो कौन-कौन से पाठ हमें करने चाहिए, ये जो हम लोग करते हैं हमारे फैमिली मेंबर समय-समय पर, तो वो पुस्तकें भी हम आपको दिखाना चाहेंगे, क्योंकि आप सभी में से बहुत सारे कमेंट आए थे कि हमें सूर्य से अर्घ देने से संबंधित एक वीडियो जरूर बनाएं। तो दोस्तों, मैंने लास्ट टाइम में बहुत सारी वीडियो सूर्य के ऊपर आपको दी है, जिसमें कि भगवान सूर्य के बारह नाम हैं, जल देने के क्या-क्या लाभ हैं, वो भी वीडियो मैंने आपको दी है और आप सभी ने उसे बहुत पसंद भी किया है। तो वो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज आप उसे जरूर देखें। और इस वीडियो में हम आप सभी के बहुत सारे कंफ्यूजन भी दूर करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि क्या महिलाएं सूर्य को अर्घ दे सकती हैं कि नहीं, क्या महिलाएं तांबे का पात्र यूज कर सकती हैं कि नहीं, इस तरह की जो भी आपके कमेंट हैं उनके जवाब भी हम देंगे। तो चलिए देर न करते अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज कर लें, और यदि हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो प्लीज प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा। लाइक से आपका कुछ भी नहीं जाएगा, लेकिन हमारा उत्साह, हमारा मनोबल बढ़ता है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सूर्य को जल देने की बात और सूर्य ग्रह को मजबूत करने की बात। तो सूर्य को ग्रहों में भी देखा जाता है और देवता के श्रेणी में भी सूर्य को रखा गया है। सूर्य हमारी आत्मा के कारक हैं, यानी इस जन जीवन में जो भी चीजें उगती हैं वह सूर्य के प्रभाव से ही निरंतर बढ़ती रहती हैं, यानी उनमें ग्रोथ होती है। आपने देखा होगा कि जिसके बर्थ चार्ट में सूर्य ग्रह कमजोर होता है वह अपने जीवन में भी ग्रोथ नहीं कर पाता है, उसके जीवन में भी तरक्की बहुत ही स्लो हो जाती है। इसीलिए यदि आपके बर्थ चार्ट में सूर्य ग्रह अच्छे पोजीशन में है, अच्छा परिणाम दे रहा है, तो आप निरंतर बिना प्रयास किए ही आगे बढ़ते जाते हैं। और यदि हम रिश्तों की बात करें तो सूर्य ग्रह का संबंध सूर्य ग्रह सीधे से पिता से जोड़ के देखा जाता है। जहां सूर्य आत्मा के कारक होते हैं, वहीं जो पिता होते हैं वह हमारे शरीर के कारक होते हैं, यानी कि पिता की ही देन है जो हम इस दुनिया में आए हैं। तो इसलिए जहां पर आपको सूर्य मजबूत करने की बात कही जाती है, वहीं पर आपको अपने संबंध अपने पिता से भी मधुर रखना चाहिए, पिता का सम्मान करना चाहिए, पिता की आज्ञा का पालन भी करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप सूर्य की पूजा करते रहें और अपने पिता से संबंध आपके अच्छे नहीं हैं, तो कभी भी आपके ग्रह बैलेंस नहीं हो सकते हैं। तो ये दो एक बातें जो कि आपको ध्यान रखनी है।
अब हम आते हैं अपनी बातों पर कि क्या महिलाएं सूर्य को जल दे सकती हैं कि नहीं। तो दोस्तों इन्हीं सभी बातों से आपको आइडिया लग गया होगा कि क्या हम अपने पिता की संतानें नहीं हैं, कि क्या हमारे शरीर में आत्मा नहीं है। तो यदि दोनों के कारक हमारे पिता जो है हमारे शरीर का जो है कारक है और हमारे सूर्य हमारे आत्मा का कारक है, तो हम सूर्य को जल क्यों नहीं दे सकते हैं? बिल्कुल आप दे सकती हैं, ठीक है। कोई भी, सभी जो इस दुनिया में है वो सूर्य की आराधना कर सकते हैं मनुष्य जीवन में, क्योंकि देखिए जानवरों को तो ये ज्ञान ही नहीं है, ये ज्ञान सिर्फ हम मनुष्यों को ही है कि क्या हमारे लिए अच्छा है क्या बुरा है, और हम उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है। अब पात्रों के बारे में बात करते हैं, क्योंकि देखिए थोड़ी-थोड़ी ही जानकारी हम दे पाएंगे क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है। तो ये हमारे पास पात्र हैं तांबे का, आप देख सकते हैं ये जल है। अभी हम आपको जल देने की विधि भी बताएंगे। तो तांबे का पात्र आप यूज करें भगवान सूर्य को जल देने के लिए, या आप जब पूजन कर रहे हैं तो। तांबा जो हम धातुओं की बात करें तो तांबे को सूर्य ग्रह से जोड़कर देखा जाता है। जब दान की बातें आती हैं, जब सूर्य ग्रहण लगता है तो आपने देखा होगा कि तांबे के पात्र में ही हम गेहूं और गुड़ को भरकर दान करते हैं अपने ग्रहों को बैलेंस करने के लिए। तो ये तांबे का पात्र बहुत ही शुभ होता है, अच्छा होता है। इसे पुरुष, महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई भी आपको संशय पालने की आवश्यकता नहीं है। यदि अभी प्रेजेंट टाइम में आप शुरू करना चाहते हैं और आपके पास तांबे का पात्र नहीं है, तब तक आप पीतल का भी बर्तन ले सकते हैं। जो ये पीतल की धातु होती है, इस तरह के पात्र हमारे पूजा में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो ये भी आप ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि थोड़ा सा बड़ा पात्र होगा तो आपके लिए अधिक लाभकारी होगा, यानी कि जल आपका ज्यादा भरा। बच्चे हैं, आप सिखा रहे हैं उन्हें, अभ्यास करा रहे हैं, तो छोटा सा पात्र ले लें, या फिर आप बुजुर्ग हो गए हैं, आप इतना बड़ा पात्र नहीं लेके संभाल पा रहे हैं, तो भी आप छोटा ले सकते हैं, ठीक है। तो ये पात्रों की बात हो गई। अब हम जानते हैं कि सूर्य को जल कैसे देते हैं, विधि क्या होती है। तो देखिए, सूर्य जब उग रहे हैं तभी आपको जल देना होता है, और सूर्य के उगने का जो टाइमिंग होता है वह आप गूगल पे भी देख सकते हैं, या फिर आप अपने न्यूज़पेपर में भी, यदि आपके घर न्यूज़पेपर आता है तो आप देख सकते हैं। हम लोग तो ये इस तरह का एक कैलेंडर रखते हैं जो कि उसमें यहाँ पर नीचे मेंशन रहता है जो है सनराइज का और सनसेट का, तो ये भी आप देख सकते हैं। थोड़ा सा आपके सिटी के अनुसार ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन टाइमिंग परफेक्ट रहती है। और सूर्य हमें चाहे दिखाई दे या ना दिखाई दे, आपको जल प्रतिदिन देना चाहिए। यदि आप समय पर नहीं उठ पाते हैं, ऐसा आप प्रयास कर रहे हैं और आपसे नहीं हो पा रहा है, तो आप रविवार रविवार का दिन चुनकर भी आप हफ्ते में एक दिन, क्योंकि रविवार का दिन भगवान सूर्य से जोड़कर देखा जाता है, तो आप ये कार्य करें। हम तिथियों की बात करें, क्योंकि वार से अधिक महत्व तिथियों का होता है। आपने देखा होगा ना, अलग-अलग तिथियों पर अलग-अलग चीजों की महत्वता। हम इसके लिए आप एक एक वीडियो भी लाएंगे कि किस तिथि पर कौन से देवी देवता का पूजन किस लाभ के लिए किया जाता है। तो जो सप्तमी तिथि होती है वह सूर्य ग्रह से जोड़कर देखी जाती है और सूर्य संबंधी परेशानियों के लिए हम सप्तमी तिथि का व्रत करते हैं, जिसे सूर्य सप्तमी के नाम से भी जाना जाता है। तो आप सप्तमी तिथि के दिन भगवान सूर्य की आराधना पूजा कर सकते हैं और उसका लाभ ले सकते हैं। अब आपके घर से सूर्य दिखाई नहीं देता है तो आप रविवार के दिन किसी मंदिर में, कहीं पार्क में जाएं जहां से आपको सीधे दिखे और उसका आप लाभ ले सकें। देखिए, सूर्य हमें दिखाई ना दिखाई दे, उनका आभा मंडल इस भूमंडल में रहता है। तो आप जल आपको जहां से भी सुविधा हो, आप टेरेस पे जा सकते हैं, बालकनी में रह के भी आप सूर्य को अर्घ दे सकते हैं। तो ये सभी आप ध्यान में रखें। अगला महत्वपूर्ण बात, जब हम सूर्य को जल देते हैं तो कैसे देना है वह हम जानते हैं। तो इस तरीके से आपको जो नीचे हम एक पात्र लगा लेंगे, चाहे आप गमला का इस्तेमाल करें चाहे खाली पात्र का, तो हम यहाँ भी लगा लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से आपको ये जो आपका थंब है उसे हटा देना है और इस तरह से आपको जल देना है और इस धारा को आपको देखना है। आप देख रहे हैं ना, इस तरह से आपको जल देना है। अब जल देते समय तीन बार की बात आती है कि आपको कंफ्यूजन रहता है कि तीन बार ही जल कैसे देना चाहिए। तो आप एक बार इस तरह से हाथ में जल लेंगे और बोलेंगे ओम सूर्याय नमः और फिर आपको जल देना है। फिर आप बोलेंगे ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः। ये सभी सूर्य के मंत्र हैं। तो आप इन मंत्रों का जप करते हुए सूर्य को अर्घ दें और साथ में आपको परिक्रमा भी करनी चाहिए। तो तीन और सात परिक्रमा करने का विधान हमारे शास्त्रों में बताया गया है। आप तीन परिक्रमा कर सकते हैं या फिर सात परिक्रमा कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य की सात रश्मियां होती हैं। यदि सीधे तरीके से आप देखें तो जो सूर्य का रथ होता है, आपने देखा होगा, उसमें सात घोड़े होते हैं, ठीक है। तो सात की संख्या का बहुत बड़ा महत्व भी होता है। तो अब सात बारी आप नहीं दे सकते हैं तो तीन बारी दे लें। यदि तीन भी आप नहीं दे सकते हैं तो कम से कम एक बार तो आपको घूमना ही चाहिए। और क्लॉकवाइज, जैसे घड़ी की सुई घूमती है जिस दिशा में, क्लॉकवाइज आपको घूमना चाहिए एक बारी, ठीक। घूमने का अर्थ होता है कि हमारी पूरे बॉडी में उस सूर्य की किरणें, उसका प्रभाव हमारे ऊपर मिलता है। अगर हम साइंटिफिक रीजन बात करें तो जब हम सूर्य को जल देते हैं और सूर्य का जल छन के किरणों से हमारे ऊपर आता है, वही हमारी बॉडी पर इफेक्ट डालता है। और यदि हम उसे घूम कर यानी कि बैक साइड से हमारी रीढ़ की हड्डियों पर वो सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो वहां पर रिएक्शन होता है और हमारी बॉडी में विटामिन डी का निर्माण होता है। ये भी आप समझें, क्योंकि विटामिन डी की कमी से हमें बहुत सारे रोग होते हैं और विटामिन डी सीधा हमें सूर्य के किरणों से ही मिलता है। तो ये भी एक साइंटिफिक रीजन है, हमारे ऋषि मुनियों ने हमें बताया है, इसीलिए सूर्य को जल देने के लिए। ठीक है, अब मंत्रों की बात करें तो ये सूक्ष्म मंत्र हैं, या फिर आप सूर्य के बारह जो नाम है उसको भी आप पढ़ सकते हैं। सूर्य गायत्री मंत्र है जो कि हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं, आप वो भी देख सकते हैं। ये मंत्र आप कर सकते हैं। अब पाठ की बात आती है कि कौन सा पाठ हमारे लिए शुभकारी होता है, हमारे सूर्य ग्रह को मजबूत कर सके। तो पाठ में आप कोई भी पाठ कर सकते हैं। सबसे अच्छा होता है आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ। यहाँ पर आप देख सकते हैं आदित्य हृदय स्त्रोत है, ये पाठ आप करें। ऐसी भी मान्यता है कि भगवान राम जब लंका पर विजय प्राप्त करने जा रहे थे तो सबसे पहले ये आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ उन्होंने किया था विजय प्राप्ति के लिए। यानी कि आप यदि कर्जे से परेशान हैं, कर्ज मुक्ति चाहते हैं, मुकदमे से परेशान हैं, तो भी आपके लिए आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ बहुत ही लाभकारी होता है। तो ये आप करें, एक पुस्तक आप लेकर आए, बहुत ही इजीली आपको मिल जाएगी। और ज्यादातर हम लोग गीता प्रेस वालों के यहाँ से ही पुस्तक लेकर आते हैं और ये फोर्टी रुपीज की है, ठीक है। और अगला है हनुमान चालीसा का पाठ। कहते हैं कि भगवान सूर्य के सामने अगर अर्घ देने के बाद हम हनुमान चालीसा का पाठ नित्य प्रतिदिन करते हैं तो हमारे बहुत सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसलिए आप हनुमान चालीसा का भी पाठ कर सकते हैं। चालीसा सभी को याद होती है। पाठ करने का सही तरीका क्या होता है कि हम समर्पण की भावना से, जब भी आप बिल्कुल समर्पण की भावना से कोई कार्य करते हैं तो आपके लिए बहुत ही हितकारी होता है। तो दोनों हाथों को उठाकर इस तरह से हाथ उठाकर और प्रणाम करते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करें और फिर आप देखें आपको कितनी जल्दी इसका लाभ मिलता है। तो ये भी आप कर सकते हैं। कोई भी एक चीज आप अपनाएं, हर चीजों में आप बहुत ज्यादा परेशान ना हो कि हम ये भी कर लें वो भी कर लें। एक पर्टिकुलर कोई आप जो भी आपको अच्छा लगता हो, जो आपका दिल अंतरात्मा जो आपको कहती हो वो आप काम करें। अगला है गजेंद्र मोक्ष का पाठ। गजेंद्र मोक्ष का पाठ हम किसी विशेष विषम परिस्थितियों में जब होते हैं, हमें कुछ भी समझ में नहीं आता है, उस समय आपके कोई भी नाते रिश्तेदार, आपके माता-पिता बिल्कुल भी आपका सहयोग नहीं कर रहे हैं और आप बिल्कुल परेशान हैं, ऐसी स्थिति में हमें गजेंद्र मोक्ष का पाठ करना चाहिए। क्योंकि जो गजेंद्र है यानी कि जो हाथी है वो बिल्कुल विषम स्थितियों में फंस गया था। इसके कहानी का मर्म क्या है थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे।
कि जो ये गजेंद्र नाम का एक हाथी था और वो जल पीने एक जलाशय में जाया करता था जो कमल पुष्पों से बिल्कुल सुशोभित था, और एक मगरमच्छ, ये दुष्ट प्रकृति का था, जैसे हमारे समाज में भी कुछ दुष्ट लोग होते हैं और परेशान करते हैं, उसी तरह से ये मगर भी हाथी को परेशान करने की नियत से उस कमल पुष्पों के बीच में छुपा था। और जैसे ही ये गजेंद्र जल पीने के लिए गया और उसके हाथ, उसके पैर को पकड़ के और इसे बीच में घसीटने लगा और गजेंद्र भरसक प्रयास किया। जब उसने अपने शरीर के पूरी ताकत लगा दी और वो मगरमच्छ से अपने पैर को नहीं छुड़ा पाया और उसे लगा कि अब हमारे प्राण जो है निकल जाएंगे, तब ऐसे लास्ट मोमेंट में उसने भगवान विष्णु का स्मरण किया था और उसने बिल्कुल करुण भाषा में समर्पण की भावना से उसने भगवान विष्णु को पुकारा था। और उसने पुकार में क्या-क्या चीजें, कौन-कौन से शब्द इस्तेमाल किए थे, क्या-क्या चीजें वो उसने कहा था, इसी में उसका वर्णन है। और तब भगवान श्री हरि विष्णु प्रकट हुए थे और उन्होंने गजेंद्र का उद्धार किया और मगर को भी उन्होंने जो है मारा था, तो मारने से भगवान के हाथों से मरने पे ही मुक्ति मिलती है, तो दोनों का ही उद्धार हुआ था। इस गजेंद्र मोक्ष का मर्म छोटी सी भाषा में मैंने आपको सुनाने की कोशिश की है, तो ये मर्म होता है। तो इस तरह से आप इन पाठ में से कोई भी एक पाठ आप करें, आपके लिए बहुत ही हितकर होता है।